इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि usb cable से एंड्रॉयड मोबाइल को एलईडी एलसीडी टीवी में कनेक्ट कैसे कर सकते हो। तो गाइस आप भी यूज करते हो एंड्रॉयड मोबाइल, लेकिन मोबाइल को आपको usb cable से एलईडी एलसीडी टीवी में कनेक्ट करना है तो वही आपको आसान तरीके कर सकते हो। और वीडियो स्टार्ट करने से अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिए और चैनल पे नहीं हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, यदि आप हमारे इस तरह नई वीडियो सबसे पहले देख पाएंगे। तो चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
हाँ तो मेरे भाई इस हमारा जो एलईडी टीवी है और इस हमारा जो एंड्रॉयड मोबाइल है, तो मोबाइल में कई सारे जो पिक्चर होता है यानी कि फोटोज़ होता है वह हमें एलईडी टीवी में देखना है। तो आपको आसान तरीके usb cable से मोबाइल को कनेक्ट कर सकते हो। तो चलो मैं सबसे पहले जो हमारे पास एलईडी टीवी है वही मैंने ऑन कर दिया है और ऑन करने के बाद इस हमारा जो usb cable है जो मैंने एलईडी टीवी के साथ कनेक्ट किया है और इस हमारा एंड्रॉयड मोबाइल है। तो चलो हम सबसे पहले मोबाइल है वही हमें usb cable से कनेक्ट करते हैं और कनेक्ट करने के बाद आपको सबसे पहले जो टीवी में कई सारे जो ऑप्शन होता है एचडीएमआई, तो उसमें आपको वीजीए होता है, तो उसमें आपको मीडिया को सिलेक्ट करना है। तो चलो मैं मीडिया पे आ जाता हूँ और आपको एंटर बटन को प्रेस कर दे दे तो आपका एलईडी टीवी में मीडिया सिलेक्ट हो जाएगा। तो अभी देख लीजिए कि नो डिवाइस आ रहा है। तो इस हमारा जो मोबाइल है तो उसके हमें usb cable से कनेक्ट कर देना है। तो चलो मैं mobile Ko usb cable से कनेक्ट कर देता हूँ, तो आपको इसी तरह कनेक्ट कर देना है। तो चलिए हम कनेक्ट कर देते हैं और कनेक्ट करने के बाद अभी देख लीजिए कि हमारा जो चार्जिंग का केबल है तो आपको जो मोबाइल चार्ज करते हैं तो इसी तरह हमारा जो मोबाइल है वही हमारा चार्ज हो रहा है, लेकिन उसमें नो डिवाइस आ रहा है। जो यूएसबी 2.0 आता है वही हमारा शो नहीं हो रहा है। तो आपको उसको कैसे शो करना है और फोटोज़ वीडियो कैसे देखना है तो आपको सेटिंग करना है मोबाइल में और आपको जो नो डिवाइस का प्रॉब्लम भी आ रहा है वही प्रॉब्लम आपको आसान तरीके से सॉल्व कर सकते हो। तो चलिए हम सबसे पहले मोबाइल के सेटिंग है तो वही मैं सेटिंग को ओपन करता हूँ और अभी अभी देख लीजिए कि आपको जो usb cable से आपको कनेक्ट करते हैं तो उसमें ट्रांसफ़र फाइल होता है वही आपको सिलेक्ट करना है। उसमें जो चार्जिंग पे होता है तो आपको चार्जिंग को सिलेक्ट नहीं करना है। तो चलो हम सेटिंग पे क्लिक करते हैं और सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपको एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करना है मोबाइल में। तो चलो मैं एडिशनल सेटिंग को सिलेक्ट करता हूँ और सिलेक्ट करने के बाद उसमें डेवलपर ऑप्शन होता है वही आपको क्लिक करके ऑन करना है। तो चलो मैं डेवलपर ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ और क्लिक करने के बाद अभी देख लीजिए कि हमारा मोबाइल में डेवलपर ऑप्शन है वही हमारा ऑन हो रहा है। तो चलो उसमें जो कई सारे जो कोड आता है वही मैं टाइप करके यूज पे क्लिक कर देता हूँ। तो चलिए हमारा ओपन हो गए और ओपन होने के बाद जो डेवलपर ऑप्शन है वही आपको जो ऑफ होता है तो वही आपको ऑन कर देना है और ऑन करने के बाद यूएसबी डबिंग है उसको आपको ऑन करना है। तो चलो मैंने ऑन कर, कर ऑन पे क्लिक कर दिया है। तो गाइस अभी देख लीजिए कि अभी हमारा नो डिवाइस आ रहा है, क्योंकि अभी जो हमारा मोबाइल है वही हमारा सही से टीवी में कनेक्ट नहीं हुआ है। तो आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और नीचे आने के बाद उसमें आपको सिलेक्ट यूएसबी पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद उसमें पीटीपी है वही आपको सिलेक्ट करना है, जो पिक्चर ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल है वही आपको सिलेक्ट करना है, क्योंकि हमारे जो मोबाइल में कई सारे फोटोज़ होता है उसको हमें एलईडी टीवी में देखना है, तो वही आपको सिलेक्ट करना है। ओनली फॉर उसमें चार्जिंग सिलेक्ट होता है, तो इसी वजह से नो डिवाइस का प्रॉब्लम आ जाता है। और उसमें कई सारे जो ऑप्शन है वही आपको ट्रांसफ़र फाइल है, आपको फाइल देखना है, वीडियो देखना है, तो आपको ट्रांसफ़र फाइल को उसमें सिलेक्ट कर सकते हो। तो अभी देख लीजिए कि हमारा उसमें सिलेक्ट हो रहा है, तो आपको वेट करना है क्योंकि उसमें टाइम भी लग जाता है। तो चलो मैं पीटीपी को सिलेक्ट करता हूँ और सिलेक्ट करने के बाद गाइस अभी देख लीजिए कि हमारा मोबाइल में सिलेक्ट हो रहा है। तो गाइस अभी देख लीजिए कि हमारा मोबाइल जो एलईडी टीवी है उसमें यूएसबी 2.0 है वही हमारा शो हो गए। तो चले जो हमारा कई सारे जो मोबाइल में फ़ोटोज़ होता है, तो फ़ोटोज़ आपको देखना है तो फ़ोटोज़ पे क्लिक करके आसान तरीके देख सकते हो। और उसमें आपको जो मीडिया को सिलेक्ट करते हैं तो उसमें कई सारे जो फाइल होता है, वीडियो होता है, तो वीडियो को भी देखना है तो इसी तरह आपको आसान तरीके देख सकते हो। तो अभी देख लीजिए कि मोबाइल में मैंने तीन ऑप्शन को ऑन किया है, यूएसबी डबिंग जो डेवलपर ऑप्शन है, और आपको यूएसबी सिलेक्ट किए तो उसमें पीटीपी ट्रांसफ़र सिलेक्ट कर सकते हो और उसमें मीडिया फायर भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो इसी तरह आपको जो एंड्रॉयड मोबाइल है वही आपको एलईडी टीवी में कनेक्ट करके उसमें फोटोज़ वीडियो देखना है तो वही आपको आसान तरीके देख सकते हो। तो अभी देख लीजिए कि मैंने तीन ऑप्शन को ऑन करके रखा है, तो वही आपको मोबाइल में सेटिंग करके मोबाइल को उसमें कनेक्ट कर सकते हो। तो गाइस मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पे नहीं हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।